Hello and welcome back dear students, I hope कि आप सब ठीक होंगे। तो चलिए नया चैप्टर नया टॉपिक स्टार्ट करते हैं जिसका नाम है Average. तो Average हर एक कॉम्पिटिटिव एग्जाम में क्वेश्चन Average के टॉपिक से पूछा जाता है। तो इस लेक्चर में या इन लेक्चर सीरीज में जो भी जो भी मैं आपको यहाँ पे कंटेंट प्रोवाइड करा दूंगा, बेसिक टू advanced level रहेगा हमेशा की तरह, और तीन से चार लेक्चर्स तक पूरा का पूरा ये खत्म हो जाएगा टॉपिक। ओके, सो Average अब आपको समझना है और पढ़ना है, जैसे कि आप में से किसी को पता होगा या शायद कुछ लोगों को पता नहीं होगा। तो Average का दूसरा नाम ही होता है भाई साहब मीन, और जिसको हम अर्थमेटिक मीन भी कहते हैं। क्या कहते हैं? अर्थमेटिक मीन कहते हैं। ओके, और इसको अगर हम बोले कि डिनोट कैसे करते तो इसको एक्स बार से दिखाया जाता है इस तरीके से। तो इसका मतलब अगर आपको कहीं पे ये सिंबल दिखती है एक्स बार वाली, तो इसका मतलब होता है अर्थमेटिक मीन, राइट। तो ये अर्थमेटिक मीन क्या होता है, इसकी अलग अलग डिस्ट्रीब्यूशंस होती है, इंडिविजुअल सीरीज होती है, कंटिन्यूअस डिस्क्रीट सीरीज होती है, तो वो पार्ट बनता है स्टैटिस्टिक्स का। तो आप देख सकते हो कि अलग अलग एग्जाम्स में, अभी अगर आप JKSSB की बात करेंगे, SSC CGL की बात करेंगे या अदर competitive exams की बात करेंगे, तो वहाँ पे स्टैटिस्टिक्स पूछा जाता है। तो पॉसिबिलिटी यहाँ पे ये बनती है कि स्टैटिस्टिक्स से भी शायद आपको क्वेश्चन देखने को मिलेगा जो कि बेस्ड रहेगा इस Average पर। ओके, सो Average का अगर हम लमसम में कुल मिलाकर बात करेंगे तो Average एक छोटा सा टॉपिक है स्टैटिस्टिक्स के मीन या अर्थमेटिक मीन वाले कॉन्सेप्ट का। ओके, क्योंकि यहाँ Average में जो कि अगर क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड Mathematics के पॉइंट ऑफ व्यू से हम देखेंगे तो Average का जो क्वेश्चन बनता है सिर्फ और सिर्फ सीधा सीधा क्वेश्चन बनता है और इंडिविजुअल सीरीज पे बनता है। चलिए, अब ये Average होता है क्या है बेसिकली? Average होता है कि दो या दो से ज़्यादा नंबर्स का अगर हम Average निकालेंगे तो उसको हम कैसे डिफाइन करते हैं, तो उसको हम लिखते हैं कि Average, average of any series, average of numbers या average of observations is equal to उन सारे ऑब्जर्वेशंस को सम करना है, उन सारे क्वांटिटीज को सम करना है, डिवाइड करना है कि वो कितने नंबर ऑफ क्वांटिटीज है, कितने नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशंस है। तो अगर मैं आपको कहूंगा what is average, what is mean, what is arithmetic mean, then you will, you will say that sir it is nothing but sum of observations divided by number of observations. Okay, और ये जो Average होता है किसी सीरीज का, किसी नंबर्स का, किसी वैल्यूज का, से फॉर एग्जांपल मेरे पास ये कुछ वैल्यूज है, से फॉर एग्जांपल मेरे पास ये कुछ वैल्यूज है, तो बेटे जो Average होगा, जो Average होगा वो हमेशा और हमेशा कहीं बीच में एग्जिस्ट करेगा, इस सीरीज के बीच में ही Average वैल्यू एग्जिस्ट करेगा।
कोई सीरीज होगी, वो सीरीज किन की होगी, नंबर्स की होंगी, वैल्यूज की होंगी, ऑब्जर्वेशंस की होगी। तो Average जो वैल्यू होगा वो बीच में एग्जिस्ट करेगी, बीच में लाई करेगा, और कोई भी ऐसी ऑब्जर्वेशन ऐसी नहीं होगी जो Average वैल्यू से ज्यादा होगी, ग्रेटर होगी, राइट। तो अब मैंने आपको बताया कि इस चीज को हम टेक्निकली ऐसे लिख सकते हैं, Average यानी कि x bar is equal to बराबर होगा summation of x divided by n. ये एन क्या है, number of observation, summation of x क्या है, ये है sum of observations, and this x bar is equal to this x bar is average. Okay, तो यहाँ पे आप एक रिजल्ट लिख सकते हो, आप ऐसे भी लिख सकते हो इसको कि Average, Average अगर ए है तो ए बराबर होगा समेशन ऑफ एक्स यानी कि sum, sum of observations divide by number of observations. तो सिंपली आप देखो क्रॉस मल्टीप्लिकेशन अगर यहाँ पे करोगे तो आपको पता चलेगा s into one that means s, s यानी कि सम ऑफ ऑब्जर्वेशंस बराबर होगा किसके इक्वल होगा, average into number of observations. तो वही चीज आपको यहाँ पे दिख रही है। बोलो इतना क्लियर है ना? आप बोलोगे सर हाँ जी। तो Average अब नंबर्स अगर आपको गिवन होंगे तो Average आप कैसे निकाल सकते हो, सिंपल भाषा में आप उन नंबर्स को ऐड करोगे, क्या करोगे आप उन नंबर्स को सम करोगे तो you will get summation of x, right. So फिर नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशंस वो एन कहलाता है, तो एन से आप डिवाइड करोगे कि वो कितने नंबर में है। समझ में आया तो ठीक, नहीं आया तो एक क्वेश्चन के थ्रू समझने की कोशिश करेंगे। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पहला ही मैंने लिया है, तो चलिए समझने की कोशिश करेंगे। यह हमें कहता है कि find average of 3, 5, 7, 8 and 12। ये आपके पास नंबर्स है, तो इनको कहते हैं बेटा ऑब्जर्वेशंस। क्या कहते हैं, ऑब्जर्वेशंस कहते हैं, और इनको हम एक्स से दिखाते हैं। तो अगर मैं बताऊंगा Average क्या होगा, Average क्या होगा, तो आप बोलोगे सर जी Average तो आपने अभी बोला, क्या करना है, summation of x divided by n, summation of x divided by n. So average mean x bar, x bar बराबर होएगा, क्या करना है आप बोलोगे सर सिंपल, ये तो पूछने वाली बात ही नहीं है, 3 plus 5 plus 7 plus 8 plus 12 plus 12, राइट, और डिवाइडेड बाई ये कितने ऑब्जर्वेशंस, 1 2 3 4 5, ठीक है, यानी कि sum of values divide by number of values, sum of observations divide by number of observations, तो कितने हैं 5। तो सिंपली आप जब इसको ऐड करोगे, इतनी मैं उम्मीद रख सकता हूं कि ऐड करना आपको आता है, 12 तो 8 हो गए 20, 20 तो 10 हो गए 30 तो और 5 हो गए 35, 35 इसका सम आ गया, एंड नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन है 5, तो कट जाएगा 5 1 हज़ार 5 7 हज़ार, and average will be equal to 7। तो इस तरीके से आप टिक करोगे। बोलो कोई शक, कोई दिक्कत यहां तक? आप बोलोगे सर नहीं। तो कुछ इस तरीके से भी क्वेश्चन बन सकता है, find the average of following values. अगर ये आपके पास वैल्यूज है, ये आपके पास ऑब्जर्वेशंस है, तो इनका Average किसके इक्वल होगा? तो आप बोलोगे सर कुछ नहीं करना है, x bar is equal to क्या करेंगे हम, सम निकालेंगे, इन सारे ऑब्जर्वेशंस का सम निकालेंगे, 100 प्लस करेंगे 200 प्लस करना है 250 प्लस करना है 350।
और उसके साथ ऐड करना है 400। एंड नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशंस कितने हैं, 1 2 3 4 5, 5 से आपने डिवाइड करना है, ठीक। तो जब आपने सम किया तो आपको पता चला कि 400, 400 और 200 हो गए 600, एक हो गया 700, 700 तो 600 हो गए 1300, 1300, 1300 इसका सम आ गया। डिवाइड करेंगे 5 से एंड Average आपको मिल जाएगा 5 टू आर टेन, तीन पाँच छः तीस और 0, 260 is the Average, 260 is the correct answer. ये आप इस तरीके से निकालोगे। हालांकि इसका तरीका कुछ और भी हो सकता है यहाँ पे, जिसको हम कहते हैं डीविएशन मेथड, वो मैं आपको आगे बताऊंगा डीविएशन या डिफरेंस मेथड से हम किस तरीके से और ज़्यादा तेज और ज़्यादा जल्दी Average को कैलकुलेट कर सकते हैं। लेकिन फिलहाल अब बेसिक पे रहो, बेसिक इसको पहले क्लियर करके चलो, ठीक है। SSC CGL में एक क्वेश्चन ऐसे ही पूछा गया था, तो क्वेश्चन को थोड़ा सा ट्विस्ट करके पूछा गया था कुछ इस तरीके से, ठीक है। तो क्वेश्चन हमें क्या कह रहा है, कह रहा है कि a student was asked to find the arithmetic mean of the following 12 numbers. एक स्टूडेंट को कहा जाता है, उसको कहा जाता है कि 12 नंबर का अरिथमेटिक मीन, ये वो नंबर्स है, ठीक है। लेकिन अब इसमें एक ऑब्जर्वेशन, एक ऑब्जर्वेशन मौजूद नहीं होती है, वो मिस होती है। तो लेकिन आपको क्या करना है, वो ऑब्जर्वेशन आपको बतानी है कि, और मीन आपको वहीं से गिवन है, कहता है कि मीन अगर 12 है तो आप एक्स की वैल्यू बता दीजिए। तो क्या करना है, कुछ नहीं करना है। मैंने आपको बताया कि Average बराबर होता है, Average बराबर होता है किसके बराबर होता है, आप बोलोगे सर सम ऑफ ऑब्जर्वेशन, यानी कि sum divide by number of observation यानी कि एन, ठीक है। तो Average वहीं से गिवन है, कितना है 12। आप बोलोगे सर 12 वहीं से गिवन है, 12 वहीं से गिवन है, तो सम ऑफ ऑब्जर्वेशंस कितना होगा, सम ऑफ ऑब्जर्वेशंस कितना होएगा, तो इन सबको करना है सम, इन सारी ऑब्जर्वेशंस को करना है सम। तो कैसे निकालोगे सम, बहुत ही सिंपल सा कॉन्सेप्ट है, ठीक। तो क्या करेंगे, देखो 4 तो 1 हो गया 5, 5 तो 7 12, 12 तो 9 हो गए 21, 21 तो 8 कितने हो गए 29, 29 प्लस 3 32, 37 एंड यहाँ 46, फिर कितना आ जाएगा 53, 54 एंड 54 प्लस 3 कितना होता है 57, ठीक है। अब फाइव, फाइव तो हाथ में है ना, आपके हाथ में है ना, हाँ, पाँच तो एक छः, छः दो हो गए आठ, नौ दस ग्यारह बारह तेरह, थर्टीन। ओके, कैलकुलेशन में हो सकता है उधर इधर हो जाए, तो उस चीज को ज्यादा सीरियसली मत लो, जस्ट कॉन्सेप्ट पर फोकस करो। ये तो हो गई ये ऑब्जर्वेशन, और एक ऑब्जर्वेशन है ना एक्स, ये तो एक और ऑब्जर्वेशन है, ये तो एक और वैल्यू है, ये तो एक और ऑब्जर्वेशन आपको दिख रही है, तो that means ये तो इसका सम होगा। एंड नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशंस कितने हैं, नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशंस कितने हैं, या तो 12 लिखा है, क्या वाकई 12 है, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12, हाँ जी 12।
कितना है? ट्वेल्व। तो बस अब इस क्वेश्चन का आंसर निकल के आ जाएगा। क्या करना है? कुछ भी नहीं करना है। सो, देखो ट्वेल्व इंटू ट्वेल्व कितना हो गया? One forty four. One forty four is equal to one three seven plus x. और x की वैल्यू अगर निकालेंगे तो ये वन थर्टी सेवन इससे सब्ट्रैक्ट हो जाएगा, ठीक है। चौदह में से सात गई तो सात, और तेरह में से तेरह गया तो जीरो, तो x की वैल्यू कितनी आ जाएगी? सेवन आ जाएगी। तो इस तरीके से आप करेक्ट आंसर को टिक करोगे। अब बोलोगे सर ये तो थोड़ा सा लेंथी हो गया, ऐड करने में टाइम लगता है। जी हाँ बिल्कुल कोई मसला नहीं है, इसका शॉर्टकट भी है, लेकिन अभी शॉर्टकट पे नहीं जाएंगे, बस पेशेंस के साथ चीजों को समझने की कोशिश करो। अब, अब होती है हमारी असल में शुरुआत टाइप वाइज, जैसे कि मैं आपको हमेशा पढ़ाता हूं हर एक टॉपिक। तो किस किस टाइप से आपकी Average पे क्वेश्चन बनता है एग्जाम में। एक होता है हमारा नंबर बेस्ड और एक होता है हमारा वर्ड प्रॉब्लम, ठीक है। या तो आपको नंबर्स गिवन होते और आपसे पूछी जा-, पूछा जाता है कि Average क्या है, कोई ऑब्जर्वेशन क्या है, कोई पर्टिकुलर वैल्यू क्या है, डिफरेंस क्या है, है ना, ये चीज आपसे पूछी जाती है। या तो फिर वर्ड बेस्ड प्रॉब्लम होगी, यानी कि एक, अ, कॉम्प्रहेंशन की तरह क्वेश्चन होता है, एक स्टेटमेंट की तरह क्वेश्चन वहां से गिवन होता है। तो सबसे पहले हम डील करेंगे किसके साथ, नंबर बेस्ड जो होंगे क्वेश्चंस उनके साथ हम सबसे पहले यहाँ पे डील करेंगे, उनको हम समझने की कोशिश करेंगे, ठीक है ना। जब हम नंबर बेस्ड Average पढ़ते हैं तो या तो वहां पे डिफरेंस, ये जो ऑब्जर्वेशंस का डिफरेंस था, जैसे फॉर एग्जांपल मैंने आपको अभी बोला ऐसे कुछ ऑब्जर्वेशंस थे टू थ्री एट, है ना, तो या कोई ऑब्जर्वेशन हो सकती है one two three, one two three four and so on, two three four eight, यहाँ पे लिखूंगा मैं, उम, थर्टीन एंड सो ऑन, ओके। तो अब आप देखो यहाँ पे या तो डिफरेंस सेम है, इनमें डिफरेंस कितना है, देखो यहाँ पे डिफरेंस वन, यहाँ पे डिफरेंस फाइव, फिर यहाँ पे डिफरेंस फाइव, तो डिफरेंस यहाँ पे सेम नहीं है। तो या फिर ऐसी सीरीज होते, ऐसे वैल्यूज होते, ऐसे ऑब्जर्वेशंस आपके पास होते जहां पे डिफरेंस इक्वल नहीं होती है। हम्म? यहाँ पे डिफरेंस क्या है, यहाँ पे डिफरेंस नॉट इक्वल हम कहेंगे, difference between observations not equal, और यहाँ पे डिफरेंस अगर हम देखेंगे ऑब्जर्वेशंस की तो ये इक्वल है। तो इसी तरीके से दूसरा एक पैटर्न बनता है वर्ड प्रॉब्लम पे, वहां पे कंडीशनल बेस्ड क्वेश्चंस पूछे जाते हैं और फिर मिसलिनियस क्वेश्चंस भी वहां से पूछे जाते हैं, ओके। तो अब सबसे पहले पार्ट हमारा है नंबर बेस्ड क्वेश्चंस हम सॉल्व करेंगे और वो क्वेश्चंस देखेंगे, वो कॉन्सेप्ट देखेंगे जहां पे ऑब्जर्वेशंस में डिफरेंस सेम रहता है। बोलो हाँ या ना? आप बोलोगे सर हाँ जी। देखिए जब हम नंबर बेस्ड प्रॉब्लम सॉल्व करेंगे और जहां पर डिफरेंस इक्वल होगी, जहां पे क्या होगी बेटा, डिफरेंस इक्वल होगी, तो उस केस में जो आपका Average होगा, जो उस केस में आपका Average होगा वो हमेशा और हमेशा उस सीरीज का मिड वैल्यू रहता है। उस सीरीज का जो मिड वैल्यू होता है वही हमेशा और हमेशा Average रहता है ऐसी सीरीज का जिसका डिफरेंस सेम होगा, जिसका डिफरेंस इक्वल होगा।
और उस सीरीज को हम कहते हैं सीरीज इन एपी। एपी का मतलब होता है अर्थमेटिक प्रोग्रेशन। अर्थमेटिक प्रोग्रेशन में अगर कोई सीरीज है तो इसका मतलब हो गया उस सीरीज के जो नंबर्स है, उस सीरीज में जो वेरिएबल्स है, उस सीरीज में जो ऑब्जर्वेशंस है, उनमें जो डिफरेंस होगा वो कॉमन होगा, वो सेम होगा। फॉर एग्जाम्पल कैसे, हाँ समझने की कोशिश करेंगे। हमारे पास सपोज है नेचुरल नंबर्स, नेचुरल नंबर्स। अब आपको पता होगा कि नेचुरल नंबर्स वन से स्टार्ट होते हैं, वन से स्टार्ट होते हैं। तो मैं आपको क्वेश्चन पूछता हूं, find the average of first hundred natural numbers, find the average of first hundred natural numbers. और आपको पता है नेचुरल नंबर वन से स्टार्ट होंगे और पहले सौ नेचुरल नंबर्स देखने, तो आप बोलोगे सर वन फिर टू आएगा फिर थ्री आएगा, इसी के तरीके से dot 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 hundred पे खत्म होएगा, हंड्रेड पे खत्म होएगा। इनमें अगर हम डिफरेंस देखेंगे तो वन वन का डिफरेंस है, वन और टू में कितना डिफरेंस एक, टू एंड थ्री में कितना डिफरेंस एक, तो इसी तरीके से ये सीरीज आगे जाएगी, देन नाइनटी नाइन एंड हंड्रेड में डिफरेंस एक का होगा। ओके, तो यानी कि ये सीरीज अब एपी फॉर्म में है क्योंकि यहाँ पे डिफरेंस सेम है। तो इस चीज के लिए एक ही कॉन्सेप्ट है, एक ही फंडा है, एक ही फार्मूला है। क्या करना है, first term plus last term divided by two, first term plus last term divided by two, तो आपको एवरेज निकल के आ जाएगा। इतना आसान है। हम्म? इसमें आपको वैसे करने की कोई जरूरत नहीं है कि सम ऑफ ऑब्जर्वेशंस करेंगे फिर नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन से डिवाइड करेंगे, तो वैसे ही लेंथ ही पड़ जाएगा, है ना। तो क्या करना है, जब भी आपको कोई सीरीज एपी में होगी आपको क्या याद रखना है, first term plus last term divide by two. अब ये आता कहां से, मैं आपको समझाने की कोशिश थोड़ी सी करूंगा, है ना। चलिए देखो, मैं कोई सीरीज एपी में लेता हूं, मैं कोई सीरीज एपी में लेता हूं। फॉर एग्जांपल मैंने एक सीरीज लिए three six nine twelve fifteen eighteen, कितने हो गए, एक दो तीन चार पांच छह, और एक लेता हूं ट्वेंटी वन, ट्वेंटी वन। देखो बेटा, मैंने क्या, मैं आपको क्या कह रहा था, मैं आपको कह रहा था एवरेज होगा मिड वैल्यू। एवरेज हमेशा और हमेशा क्या होगा, इस सीरीज का मिड वैल्यू, इस सीरीज का मिड वैल्यू हमेशा और हमेशा एवरेज होगा। तो मिड वैल्यू देखो ना, यहां से हमने तीन छोड़े, यहां से हमने तीन छोड़े, तो एवरेज इसका ट्वेल्व होएगा। क्या होएगा, ट्वेल्व होएगा। सो मिड वैल्यू क्या है, आप बोलोगे सर ट्वेल्व, तो ये ट्वेल्व ही इसका एवरेज हो जाएगा। हो गई एक बात, हो गई एक बात है कि नहीं? आप बोलोगे सर हाँ जी समझ में आ रहा है, ठीक है। तो फिर देखो दूसरी बात मैंने आपको क्या बताया कि अगर एपी में है, हमें दिख रहा है ये सीरीज तो एपी में है अर्थमेटिक प्रोग्रेशन में, क्योंकि हर एक जगह पे डिफरेंस हमें थ्री थ्री का मिल रहा है, यानी कि सेम मिल रहा है, कांस्टेंट मिल रहा है। ओके, तो आप उस केस में क्या करोगे, मैंने आपको बोला फार्मूला है first term plus last term, first term plus last term divide by two. तो फर्स्ट टर्म क्या है इस सीरीज में, हालांकि इसको अरेंज करना होता है पहले असेंडिंग या डिसेंडिंग ऑर्डर में। तो first term is three, first term is three and last term is twenty one, last term is twenty one divide by two. तो कितना हो गया, तीन तो इक्कीस हो गई, चौबीस, चौबीस बटे दो यानी कि बारह। तो आपको ऐसे भी आंसर मिल गया, ठीक है।
तो या फिर आप ऐसे भी सोच सकते हो कि अगर हम यहाँ से सेकंड टर्म लेंगे और यहाँ से सेकंड लास्ट टर्म लेंगे तब भी Average यही मिलेगा। मेरा आंसर है हाँ, तब भी आपको Average यही मिलेगा। आप लोग सर कैसे, देखो मैं कहता हूँ सिक्स प्लस एटीन, ठीक है, डिवाइड बाय टू, तो कितना हो गया, छः तो अठारह हो गई चौबीस, और चौबीस बटे दो यानी कि हो गया बारह, तो बारह आपको यहां से भी Average मिलेगा। अगर मैं यहां से तीसरा ले लूं, यहां से तीसरा ले लूं, तब भी वही होगा, और अल्टीमेटली बीच में एक ही बचता है तो वही Average होगा। तो हर केस में ये ट्रू है ये चीज। तो क्यों होता है ऐसा, देखो भाई साहब, क्योंकि ये एपी फॉर्म में है, इनका डिफरेंस सेम है, तो हर एक देखो यहां से पहला और यहां से पहला देखो तो सम आपको मिलेगा, सम आपको कितना मिलेगा 24, ठीक है। फिर यहां पे ये देखो, इन दोनों को देखो, सम यहां पर भी आपको 24 ही मिलेगा, ठीक है। हर केस में हर किसी ऑब्जर्वेशन को दूसरी ऑब्जर्वेशन के साथ ऐड करेंगे, उसे कॉरस्पॉन्डिंग ऑब्जर्वेशन के साथ जो लाई करते होगी, मिसाल यहाँ पे फर्स्ट तो यहाँ से लास्ट, यहाँ से सेकंड और यहाँ से सेकंड लास्ट, यहाँ से थर्ड तो यहाँ से थर्ड लास्ट, सम ऑलवेज होगा बराबर, हम्म, ठीक है ना। आप बोलोगे सर हाँ जी। तो फिर से वापस आते हैं कॉन्सेप्ट पे। कॉन्सेप्ट हमें क्या कहता है कि एपी सीरीज में अगर कोई डाटा आपको गिवन होगा तो उसका Average होता है first term plus last term divide by two. इसी तरीके से इवन इवन नंबर सीरीज की है। मैं आपको क्वेश्चन कहता हूं find the average of first 50 even numbers. तो क्या करना है आपको पता है, पहला इवन नंबर 2 है, लास्ट इवन नंबर 100 होगा और 1 1 का डिफरेंस होगा। दैट मीन्स उससे हमें पता चल जाएगा कि ये सीरीज एपी में है, अर्थमेटिक प्रोग्रेशन में। तो आप Average कैसे निकालोगे, first term plus last term divide by two, बात खत्म, है ना। तो इसी तरीके से तीसरा एक जहां पे ऑड नंबर का सीरीज आपको गिवन होगी, जहां पे ऑड नंबर में आपको सीरीज गिवन होगी, तो मैं आपको कहता हूं find the average of first 50 odd numbers, find the average of first 50 odd numbers. तो आप बोलोगे सर पहला ऑड नंबर तो 1 होगा। ऑड नंबर क्या होते हैं बेटा, ऑड नंबर होते हैं 1 3 5 7, इसी तरीके से सो ऑन। तो लास्ट का ऑड नंबर होगा जो कि फिफ्थ प्लेस, फिफ्टीन सॉरी पचासवीं जगह पर जो होगा 99 होगा, राइट। तो Average क्या होगा, first term plus last term divide by two, that is equal to 50। तो फार्मूला अब आपको याद रही, ये कोई फार्मूला नहीं है, सिंपल सा लॉजिक है, मैंने आपको कॉन्सेप्ट में बताया। चलिए कुछ क्वेश्चन है, थोड़ा सा दिमाग, थोड़ा सा हाथ आपका गर्म हो जाएगा इससे, तो उसके बाद हम प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस करेंगे, कैसे कैसे इस कॉन्सेप्ट पे क्वेश्चन बनते हैं वो मैं आपको दिखाऊंगा। चलिए मुझे इन नंबर्स का Average बताइए। कहता है question number 1, average of 1 2 3 so on 500, ठीक है, 1 2 3 डॉट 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 500। तो यहां पे आप मुझे बताओ, यहां पे डिफरेंस क्या है, डिफरेंस तो सेम है ना बेटा, डिफरेंस सेम है, therefore we can say that the given series is in AP है। तो क्या करेगी, Average क्या होगा आप लोग sir, first term plus last term divided by two, divide by two. तो क्या करना है, कुछ नहीं करना है, एक तो 500 हो गए 501।
पाँच सौ एक का आधा करेंगे तो वो कितना हो जाएगा 250.5, तो ये इसका Average होगा, है ना। तो इसी तरीके से Average of 2 6 8 and so on ten, one thousand, तो क्या करोगे, बोलोगे सर Average इसका होगा, Average बराबर होएगा कि किसके बराबर होएगा, तो आप बोलोगे सर 2 प्लस 1000 कितना होता है 1002, 1002 डिवाइड बाई 2 तो कितना होएगा, वो होएगा 501, तो ये इसका करेक्ट आंसर आएगा। इसी तरीके से एक और question, Average of 1 3 5 and so on one triple nine, तो क्या करेगी Average, सिंपल सा कॉन्सेप्ट है, कैसे करेगी आप बोलोगे sir first term that is 1, last term 1999, तो सम कितना हो गया, आप बोलोगे सर 2000, 2000 बटे 2 करेंगे and Average will become 1000। Okay, इसी तरीके से एक और क्वेश्चन देखो, Average of 21, 22, 23, 24 and so on dot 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 1000, ठीक है। तो क्या करेंगे, Average आप निकालोगे, कैसे निकालोगे बेटा, क्या करना है, इसको इसके साथ ऐड करना है, ये हो जाएगा 1021 डिवाइड करेंगे 2 से, तो करेंगे इसका आधा करेंगे, है ना, तो कितना आ जाएगा आप लोग सर 510.5। ओके, इतना क्लियर है ना। मुझे उम्मीद है यहाँ तक चीजें आपको समझ आ रही है और आप चीजों को समझ पा रहे हो। थोड़ा सा अगर Advanced Level में हम जाएंगे तो क्वेश्चन कुछ इस तरीके से भी आपको प्रीवियस ईयर एग्जाम्स में पूछे गए थे। तो आपको मैं कहूँगा कि Average मुझे बताइए, first 7 multiples of 5, first 7 multiples of 5, पहला मल्टीपल, मल्टीपल मतलब 5 10 15, फर्स्ट मल्टीपल ऑफ 5 क्या होगा, देखो भाई साहब 5 के मल्टीपल है, 5 के मल्टीपल, पहला मल्टीपल क्या होगा 5 वन ज़ा 5, सेकंड मल्टीपल क्या होगा 10, थर्ड मल्टीपल क्या होगा 15, फोर्थ मल्टीपल क्या होगा 20, फिफ्थ मल्टीपल क्या होगा आप बोलोगे सर 25, एंड सिक्स्थ मल्टीपल क्या होगा 30, एंड सेवन्थ यानी कि लास्ट मल्टीपल क्या होगा आप बोलोगे सर 35। और हमें इसका Average बताना है, इसका हमने क्या निकालना है, Average निकालना है। तो Average में डायरेक्टली पिक कर सकता हूँ, यहाँ पे मिड वैल्यू है यानी कि 20 इसका Average होगा। क्या होगा बेटा, इसका Average 20 होएगा। अब ऐसे नहीं आता आपको समझ तो वैसे करो, क्या करना है आपको, first term plus last term, first term plus last term divide by 2, तो वो कितना हो जाएगा, फर्स्ट टर्म है 5 और लास्ट टर्म है कितना 35, 35, उसका करेगी आधा यानी कि 40 का आधा वो आ जाएगा 20, और 20 इस क्वेश्चन का आंसर है। हम्म, मुझे उम्मीद है कि आप समझ रहे हो चीजों को, कॉन्सेप्ट आपके क्लियर हो रहे हैं। चलिए एक और क्वेश्चन हम बनाने की कोशिश करेंगे, क्वेश्चन नंबर सेकंड, ठीक है। ये भी आया हुआ क्वेश्चन है, मैंने खुद नहीं लिया है, सिर्फ मैंने लिखा है खुद, बाकी पेपर से ही उठाया है। चलिए क्वेश्चन हमें कह रहा है कि find the Average of multiples of 5, multiples 5 के मल्टीपल, लेकिन कहां से, 267 से लेकर 577, 573 तक, ठीक है। देखो भाई साहब 267 से आगे पांच के मल्टीपल्स देखने हैं और कहां तक, 573, ठीक। अब आप थोड़ी सी गंदी नजर से देखो, इस चीज को समझने की कोशिश करो, ना ये पांच से कटता है ना ये पांच से कटता है, यानी कि ये दोनों नंबर्स फाइव के मल्टीपल नहीं है। तो पहला मल्टीपल क्या होगा, पहला मल्टीपल क्या होगा, दो सौ सड़सठ से थोड़ा सा बड़ा, यानी कि 270 पहला मल्टीपल होगा। इसी तरीके से 275 दूसरा मल्टीपल होगा। तो इसी तरीके से ये सीरीज आगे चली जाएगी, आगे चली जाएगी, आगे चली जाएगी, dot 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 हमने लिखा, और लास्ट जो मल्टीपल होएगा वो होएगा 570, यानी कि इस 573 से छोटा, ठीक। अब मैं आपको बताता हूं कि आप मुझे Average बता दीजिए। तो आप बोलोगे सर बात हम तो Average इजीली निकाल सकते हैं, कैसे? फर्स्ट टर्म, फर्स्ट टर्म है 270 एंड लास्ट टर्म बोलेगी तो वो कितना है 570, और इन दोनों का सम करके आधा करेगी तो हमें Average मिल जाएगा, ठीक है। तो कितना है ये 0 0, आप बोलोगे सर 0 आ जाएगा, सात सात हो गए चौदह, पांच तीन हो गए आठ, ठीक है। 840 बटे दो यानी कि 420 इस क्वेश्चन का आंसर होगा। तो 420 वाला काम कभी नहीं करना। सीरियसली इस लेक्चर को अगर देख रहे हो तो लाइक एक तो बनता है। चलिए अब हम अर्थमेटिक प्रोग्रेशन पे कुछ क्वेश्चंस लेंगे, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस लेंगे, फटाफट इनको एक बार सॉल्व करेंगे, then आगे हम फिर समझने की कोशिश करेंगे। एज it is आए हुए SSC के क्वेश्चंस। चलिए बनाइए। कहता है find average of first 50 natural numbers. Average आपको निकालना है पहले 50 नेचुरल नंबर्स का। तो पहला 50 नेचुरल नंबर यानी कि नेचुरल नंबर सीरीज कहां से स्टार्ट होती है, 1, फिर क्या होता है 2, फिर क्या होता है 3, तो इसी तरीके से आगे जाएगा, आगे जाएगा, आगे जाएगा, और ये कितने पहले 50 है, पहले 50 है यानी कि लास्ट ऑब्जर्वेशन होगी 50, ठीक है। तो Average क्या होगी बेटा, Average क्या होगी, तो बोलोगे सर Average होगी first term plus last term, यानी कि 51 डिवाइड करेगी 2 से, तो कितना आ जाएगा 26.5, सॉरी 25.50। तो Average will be 25.50, साढ़े पच्चीस तो Average आएगी ना बेटा, इसका आधा करके, है ना। तो डी ऑप्शन आप इस तरीके से टिक करोगे। तो क्या कॉन्सेप्ट मैंने यूज किया, क्या कॉन्सेप्ट मैंने यूज किया, मैंने बोला Average यानी कि x bar is equal to first term plus last term divide by 2। लेकिन कब लगती है ये फार्मूला, कब, जब आपको एपी में सीरीज होगी। एपी बोले तो डिफरेंस यहाँ पे सेम होती है ऑब्जर्वेशंस में। चलिए ये वाला बनाओ, find the average of 8 10 12 14 so on 88। तो क्या करोगे, फिर से आप देखोगे कि यहाँ पे बेटा क्या है, यहाँ पे डिफरेंस जो है वो सेम है। डिफरेंस अगर सेम है तो इसका मतलब हो गया सीरीज कौन सी है, एपी सीरीज है। ये एपी सीरीज है, अर्थमेटिक प्रोग्रेशन में ये सीरीज है, ठीक। तो Average किसके इक्वल होएगा, Average बराबर होएगा फर्स्ट टर्म, फर्स्ट टर्म इस तरीके से प्लस लास्ट टर्म इस तरीके से डिवाइड बाय 2। तो देखो आगे क्या है करना है, आठ plus eighty eight, last term is 88 divide by 2, that will be 96 upon two और इसका आंसर होएगा 48, 48 option D. Next, next question, question number next, find average of 7 9 11 so on 95 97 99। ठीक, तो Average आपको निकालना। अगेन मैं देख रहा हूं कि यहाँ पे क्या है, डिफरेंस मुझे टू टू का मिल रहा है। क्या है डिफरेंस बेटा, डिफरेंस, डिफरेंस बोलो, difference is equal to 2, her case में डिफरेंस सेम है। तो Average निकालेंगे तो क्या करेंगे, first term plus last term means seven plus ninety nine upon two, तो कितना आ जाएगा एक सौ छः, one zero six, one zero six upon two, that will be fifty three, fifty three है कोई ऑप्शन सी। तो इस तरीके से आपको मतलब थोड़ा सा दिमाग तेज रखना है, क्विक रखना है, बस चीज़ें सॉल्व हो जाएगी, हर एक क्वेश्चन आप बना लोगे। चलिए, find the average of first 12 even numbers, पहले 12 इवन नंबर्स का Average आपको बताना है। पहले 12 इवन नंबर्स क्या होंगे, तो आप बोलोगे सर पहला इवन नंबर होगा, होएगा 2, ठीक है, इवन यहाँ पे होल नंबर्स होने चाहिए, सॉरी यहाँ पे इवन नंबर्स है, चलो ठीक है 2 से हम स्टार्ट करेंगे, हालांकि कभी-कभी 0 भी हमें इंक्लूड करना पड़ता है सीरीज में, चलिए कोई नहीं, 2 से हम स्टार्ट करेंगे, ठीक है। पहला इवन नंबर हो गया 2, सेकंड, अ, इवन नंबर क्या हो जाएगा 5, फिर आ जाएगा 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22 और 24। ये हो गए पहले 12 इवन नंबर्स। इनका आपने अगर Average निकालना है, इनका अगर आपने Average निकालना है तो Average क्या बराबर होगा, क्योंकि डिफरेंस हमें यहाँ पे सेम मिल रहा है और ये सीरीज अर्थमेटिक प्रोग्रेशन में होगी, तो आप बोलोगे सर Average बराबर होगा first term plus last term divide by two, divide by two, first term plus last term divide by two, तो first term is nothing but 2 and last term क्या है 24 डिवाइड बाई 2, क्या हो गया 26 का आता मीन्स 13, 13, 13 is the correct answer. अब यहाँ पे 13 है नहीं, हम्म, अब यहाँ पे 13 है नहीं, समझ में आ रहा है कुछ, मगज में आ रहा है कुछ, इसने क्या किया है, इसने 0 को यहाँ पे कंसिडर किया है एक इवन नंबर, ठीक है ना, यहाँ पे 0 इसने लिया है, तो आंसर क्या आएगा, आंसर क्या आएगा, आप बोलोगे sir 0 plus last term क्या है 22, एक मिनट, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12, हम्म, फर्स्ट 12 इवन नंबर्स, तब भी तो नहीं निकल रहा है, तब भी तो नहीं निकल रहा है। एक काम करना, इसको 24 ही ले लो यहाँ पे, and the average of first 12 even numbers, even numbers, पहले 12 इवन नंबर्स के Average, ठीक है ना, दो तो ये हो गए 13, हाँ ठीक है, 2 plus 24 divide by 2 is equal to 13, यहाँ पे ऑप्शन में नहीं है, लगा लेना खुद ही है। चलिए Next, odd and even number, अब दोनों आपको मिल सकते हैं, ऑड नंबर और इवन नंबर के सीरीज, लेकिन याद रखना ये एपी में होंगे, अर्थमेटिक प्रोग्रेशन में होंगे। जैसे कि आपको ये वाला क्वेश्चन दिख रहा है स्क्रीन पे, कह रहा है average of five consecutive odd numbers is 35, find biggest number. Biggest number आपको बताना है, ठीक है। तो पाँच कंसेक्यूटिव ऑड नंबर्स है, देखो एक दो तीन चार पाँच। अब ये कंसेक्यूटिव है ना, कंसेक्यूटिव मतलब क्या हो गया, एक के बाद एक, और ऑड है तो मतलब इनमें डिफरेंस वन वन का होगा या, या टू टू का डिफरेंस इसमें होगा, यानी कि डिफरेंस यहाँ पे सेम है। क्या है बेटा, डिफरेंस सेम है। कहता है ये एवरेज जो है इनका 35 है, that means ये जो बीच वाला वैल्यू है ना, बीच वाला वैल्यू बेटा, यही तो एवरेज वैल्यू है 35, यही तो एवरेज वैल्यू, यानी कि यहाँ पे 35 है, ठीक है, यहाँ पे 35 आ जाएगा। और कहता है find biggest number, biggest number वो यहाँ से होगा, ठीक है ना, क्योंकि ये क्या कहता है कि एवरेज पाँच consecutive odd number, consecutive odd number यानी कि 35 के बाद नेक्स्ट ऑड नंबर क्या आ जाएगा, 35 के बाद नेक्स्ट ऑड नंबर अगर मैं आपसे पूछूँ तो क्या आ जाएगा, आप बोलोगे सर 37 आ जाएगा। लास्ट वाला क्या आ जाएगा, आप बोलोगे सर 39 आ जाएगा। अगर मैं पहला वाला पूछता तो इससे 33 से 35 से पहले कंसेक्यूटिव ऑड नंबर 33 आता और उससे पहले 31 आता, ठीक। अब जो चीज आपसे पूछी है वही चीज आप बोलो और क्वेश्चन का आंसर करो, ठीक है। आपसे क्या पूछ रहा है कि बिगेस्ट नंबर, ये जो है, ये जो नंबर आपको दिख रहा है दिस इज बिगेस्ट वन, ठीक है, ये लार्जेस्ट नंबर है, इसमें से ये लार्जेस्ट ऑब्जर्वेशन है 39 एंड 39 ऑप्शन सी को टिक करोगे। बात आई समझ? हम्म, बात आई समझ? ये 35 मैंने बीच में क्यों रखा, क्योंकि मैंने आपको पहले ही बोला कि एपी सीरीज में, एपी सीरीज में यहाँ पे डिफरेंस कॉमन होगी, डिफरेंस सेम होगी, वहाँ पे आपका जो एवरेज होगा ना बिल्कुल बीच में होता है, मिड पॉइंट पे होता है, मिड वैल्यू पे होता है, तो बीच में, बीचों बीच इस सीरीज का पड़ता है 35, तो 35 प्लस टू प्लस टू वो बिगेस्ट नंबर होएगा, राइट। चलिए ये वाला क्वेश्चन बनाओ, कहता है average of 26 consecutive odd numbers is 80, 80, find smallest number. Smallest number आपको बताना है। देखो इससे पहले मैं एक कॉन्सेप्ट आपको क्लियर करूँगा, हम्म, इससे पहले मैं आपको एक कॉन्सेप्ट क्लियर करूँगा। देखो एवरेज वैल्यू आपको यहाँ पे गिवन था फॉर एग्जांपल 35, ठीक है। अब आपको पता है कि ये तो बीच में लाई करेगा और आधे ऑब्जर्वेशंस यहाँ होंगे, आधे ऑब्जर्वेशंस यहाँ होंगे और डिफरेंस दो दो का है, तो 35 से 35 से बड़ी कितनी ऑब्जर्वेशंस होंगी, दो, और डिफरेंस कितना है, डिफरेंस है दो का, तो टू इंटू टू कितना हो गया फोर, यानी कि ये जो लार्जेस्ट ऑब्जर्वेशन होगी तो वो ये चार ज्यादा होंगी, वो ये चार ज्यादा होंगी इस एवरेज वैल्यू से, बताइए समझ। तो इसलिए मैंने बोला 35 प्लस 4 39, आप ऐसे भी कर सकते हो, ठीक है। अब ये सीरीज मैंने यहाँ पे बनाई क्योंकि डाटा आसान था।
अब इस क्वेश्चन में डाटा हमें सीरीज बनाना पॉसिबल नहीं है, क्योंकि फिर हमें 26 ऑड नंबर्स लिखने पड़ेंगे। कितने? 26 ऑड नंबर्स लिखने पड़ेंगे और Average में वो मसला हो जाएगा, है ना। तो क्या करेगी? कुछ नहीं करेगी। मुझे पता है कि आधे नंबर्स यहाँ होंगे, यहाँ पे होंगे 13 ऑब्जर्वेशंस और यहाँ पे होंगे 13 ऑब्जर्वेशंस। कितने? 13 ऑब्जर्वेशंस। समझने की कोशिश करना। तो टोटल कितने हो गए? 26 ऑब्जर्वेशंस। और ये जो Average वैल्यू होगा ये बीच में होगा 80, ठीक है, 80। हालांकि ये एक खुद ऑब्जर्वेशन नहीं होगी ना, क्योंकि ये ऑड ऑब्जर्वेशन है, यानी कि यहाँ पे 81 एक ऑब्जर्वेशन होगी, फिर 83 एक ऑब्जर्वेशन होगी, तो इसी तरीके से आगे सीरीज बढ़ती जाएगी। तो इसी तरीके से इससे पहले अगर हम देखेंगे तो 79 एक ऑब्जर्वेशन होगी, तो इसी तरीके से 77 एक ऑब्जर्वेशन होगी, तो इसी तरीके से ये सीरीज आगे तक जाएगी। कुल मिलाकर 13 यहाँ पे होगी, 13 यहाँ पे होगी। तो आपसे अब जो ऑब्जर्वेशन पूछी जाए वो आप बता सकते हो। कैसे, मैं आपको बताऊंगा, मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, करूंगा। ये कहता है कि find smallest number, smallest number आपको बताना है, स्मॉलेस्ट नंबर आपको बताना है। देखो Average कितना है, Average कितना है, आप बोलोगे सर 80 है, ठीक है। तो स्मॉलेस्ट नंबर कितना नीचे इसको जाना है, 13, ठीक है। तो कितना इसको टोटल नीचे जाना होगा, या हम मानेंगे ये 79, 79 से फिर 12, 2 12 24, ठीक है ना, 2 12 24 तो हो गए 25। तो Average क्या होगा, Average क्या होगा, 2 इंटू थर्टीन, 2 इंटू थर्टीन, 2 इंटू थर्टीन, यानी कि smallest number, smallest number, smallest number क्या होएगा बेटा, टू, दो तेरह छब्बीस, छब्बीस और अस्सी कितने हो गए, या सॉरी 80 माइनस 26 प्लस करेंगे 1, प्लस करेंगे 1। तो ये 1 क्यों प्लस करना है, क्योंकि हमें ऑड बताना है, क्योंकि हमने ऑड बताना है, ठीक है। तो कितना रह गया, 55, और 55 इस क्वेश्चन का आंसर है। कौन सा ऑप्शन, ये वाला। ऐसे करना है। अगर मैं आपको लार्जेस्ट बोलता, अगर मैं आपको बोलता कि लार्जेस्ट नंबर आप मुझे बताइए, लार्जेस्ट नंबर क्या होगा, ठीक है, इस सीरीज का लार्जेस्ट नंबर क्या होगा, तो आप बोलोगे सर, तो आप बोलोगे सर 80 है, 80 को ऐड करना है, 26 प्लस करेंगे 1, माइनस करेंगे 1, सॉरी यहाँ से लार्जेस्ट की केस में माइनस करना है 1, ठीक है। तो आप बोलोगे सर 80 को सब्ट्रैक्ट करेंगे 2 इंटू थर्टीन, ट्वेंटी सिक्स, ठीक है, और माइनस करेंगे 1, ठीक है, तो ये वाला आ जाएगा, हम्म, ये वाला आ जाएगा। बहरहाल ये पूछा नहीं था तो ये वाला आप याद रखो। चलिए एक और क्वेश्चन, एक और क्वेश्चन, एक और क्वेश्चन हमें क्या कह रहा है, कह रहा है कि Average of 21 consecutive odd numbers is, consecutive even numbers is 100, find biggest number. बस कुछ नहीं है, कुछ नहीं करना है। देखो 21 है ना, 21 21 कंसेक्यूटिव, यहाँ हो गई 10, ये हो गई बीच वाला, बीच वाली ऑब्जर्वेशन, हम्म, इवन नंबर्स की, और ये हो गई और या इस तरीके से समझ लो ये हमारे पास सीरीज है, हम्म, हंड्रेड इसका Average है, हंड्रेड इसका Average है, ये देखो इसका Average है हंड्रेड। हमें बिगेस्ट नंबर बताना है, ये वाला नंबर, और ये हो गया सपोज हमारा स्मॉलर वाला नंबर। बताइए, बताइए क्या करें इस चीज़ को, कैसे हम सॉल्व करें इस चीज़ को, हम कैसे सॉल्व करें। देखो, देखो बेटा ट्वेंटी वन है ना, तो दस ऑब्जर्वेशंस यहां से होंगी, दस ऑब्जर्वेशंस यहां से होंगी, और ये एक बीच वाली ऑब्जर्वेशन यहां पे होंगी, ठीक है, ये बीच ऑब्जर्वेशन यहाँ पे होगी। या इस तरीके से देख लो, दस ऑब्जर्वेशन यहाँ से यहाँ तक होगी, ग्यारहवीं ऑब्जर्वेशन ये होगी, और फिर आगे चलते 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 ट्वेंटी फर्स्ट ऑब्जर्वेशन ये वाली होगी, लास्ट वाली जो आपसे पूछी गई, जो आपसे पूछी गई है। बिगेस्ट हमने बताना है, बिगेस्ट सबसे बड़ी। देखो ग्यारह और इक्कीस कितने हो गए, दस, जो जो दो हजार दस कितने हो गए, बीस, यानी कि इसको मल्टीप्लाई करना है टू से, जो इसके बाद ऑब्जर्वेशंस है। और ये टू कहां से मिला, तो ये तो गैप है ना बेटा। अगर यहाँ पे हंड्रेड एक ऑब्जर्वेशन है, then उसके बाद नेक्स्ट इवन नंबर जो कंसेक्यूटिव होगा वो एक सौ दो होगा, इसी तरीके से फिर एक सौ चार होगा, इसी तरीके से एक सौ छह होगा, है ना। दो दो का डिफरेंस है, और कितने ऑब्जर्वेशन, जितने ऑब्जर्वेशन है उतना ही तो सम बढ़ेगा, और हर एक ऑब्जर्वेशन में दो का गैप है तो दो का से हम मल्टीप्लाई करेंगे, ठीक है। देयरफॉर लार्जेस्ट ऑब्जर्वेशन, अगर मैं आपको बताऊं largest observation, largest observation will be या largest number will be what, आप बोलोगे सर एक तो Average वैल्यू प्लस करेगी ten into two is equal to twenty, तो लार्जेस्ट ऑब्जर्वेशन होगा वन हंड्रेड ट्वेंटी। हम्म, बोलो मगज में आया, क्रिस्टल क्लियर हो रहा है ना कॉन्सेप्ट। चलिए एक और क्वेश्चन बता, बताते हैं, बनाते हैं, चालू करते हैं, चलिए बनाओ। आज का ये लास्ट क्वेश्चन है, इसके बाद एक और क्वेश्चन बस, हाँ ठीक है, दो क्वेश्चन बनाओ। Average of eight consecutive numbers is eighty point five, find smallest number. आठ कंसेक्यूटिव नंबर से देखो आसान सा क्वेश्चन है, फिर से मैं आपको समझाने की कोशिश करूँ। एक दो तीन चार पाँच छः सात और आठ। मैंने आपको बोला Average हमेशा और हमेशा बीच में ही लाई करेगा, और बीच वाला कौन सा है, चार यहां से छोड़े, चार यहां से छोड़े, तो बीच में ये वाली ऑब्जर्वेशन है, यानी कि कुछ नहीं। यहाँ पे eighty point five, eighty point five है यहाँ पे ये वैल्यू, और यही इसका मिड वैल्यू है, और यही इसका मतलब Average है, ठीक है। और ये Average of eight consecutive numbers, ये कंसेक्यूटिव नंबर्स है, ना कि ना ऑड है ना इवन है, दोनों है कंसेक्यूटिव नंबर्स। तो नेक्स्ट जो नंबर यहाँ पे होएगा, नेक्स्ट जो नंबर बेटे यहाँ पे होएगा वो क्या होएगा, ये होगा एटी वन, ये होगा एटी टू, ये होगा एटी थ्री, ये होगा एटी फोर, है ना। तो इसी तरीके से सिमिलरली यहाँ पे क्या होएगा, आप बोलोगे सर ये एटी होगा, ये एटी सेवेंटी नाइन होएगा।
सेवेंटी नाइन और ये सेवेंटी एट होएगा और ये क्या होएगा, सेवेंटी सेवन होएगा, सेवेंटी सेवन, सेवेंटी सेवन होएगा। ओके, तो अब आपसे क्या पूछा है, फाइंड स्मॉलेस्ट नंबर, क्या है सेवेंटी सेवन, ये तो आपने टिक किया। नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशंस कम थे इसलिए आपने निकाल पाए, इसलिए आप इस क्वेश्चन को जल्दी निकाल पाए। तो फिर से वो मेरा वाला लॉजिक स्ट्राइक करो, मैंने आपको क्या कहा कि अगर आठ ऑब्जर्वेशन है, अगर आठ ऑब्जर्वेशन है, बीच में मिड वैल्यू है इवन सीरीज के केस में, तो जाहिर सी बात है चार ऑब्जर्वेशंस यहाँ पे होंगी और चार ऑब्जर्वेशंस यहाँ पे होंगी, चार ऑब्जर्वेशंस यहाँ पे होंगी, है ना, चार ऑब्जर्वेशंस यहाँ पे होंगी। तो फिर मैंने आपको क्या कहा कि मैंने आपको कहा जब आपको स्मॉलेस्ट ऑब्जर्वेशन निकालनी होगी, जब आपको स्मॉलेस्ट ऑब्जर्वेशन निकालनी होगी तो आप देखोगे इसका सम, टोटल सम कितना बनता है इन ऑब्जर्वेशंस का, इस Average वैल्यू से पहले Average वैल्यू क्या है यहाँ पे 80.5, तो सम तो चार ही बनता है, सम तो चार ही बनता है। तो 80.5 से हम 4 सब्ट्रैक्ट करेंगे तो वहां पे रहेगा 76.5। अब ये जो 0.5 है ये वापस जोड़ना है पड़ेगा, ये वापस जोड़ना पड़ेगा तो 77 आंसर होएगा। बोलो क्लियर है आप लोग? हाँ जी। चलिए आज का लास्ट वाला सवाल करो और बात खत्म हो जाएगी यहाँ पे। चलिए बनाओ, क्या कहता है कि Average of 40 consecutive even numbers is 101, find biggest number. 40 consecutive even numbers है, अब ये इवन नंबर्स है बेटा, क्या है, इवन नंबर्स है। तो देखो ये हो गई 20 इवन नंबर पहले और ये हो गए लास्ट के 20 इवन नंबर्स, ये हो गए लास्ट के 20 इवन नंबर्स, और बीच में, बीच में, बीच में कोई ऑब्जर्वेशन नहीं है, लेकिन दो ऑब्जर्वेशन जी, लेकिन ये मिड वैल्यू है और यही इसका Average है 101, ठीक है, 101। तो जस्ट इससे पहले वाला नंबर जो होगा इवन नंबर होगा वो होएगा एंड पे 100, यानी कि ये होगी ट्वेंटीथ ऑब्जर्वेशन, बीसवीं ऑब्जर्वेशन 100 होगी और इक्कीसवीं ऑब्जर्वेशन जो होगी बेटा वो कितनी होगी 102, 102 क्या होगी 102, राइट। तो अब ये कह रहा है कि बिगेस्ट ऑब्जर्वेशन क्या होगी, बिगेस्ट ऑब्जर्वेशन क्या होगी। देखो ये है इक्कीसवीं, इसके बाद ये तो टोटल 20 है ना, यहां से यहां तक 20 है, इसके बाद कितनी रहेगी 19 रहेगी, तो सम कितना बढ़े-, बढ़ेगा टू इंटू नाइनटीन, यानी कि biggest observation, biggest, biggest observation is equal to what, एक सौ वन हंड्रेड टू आ जाएगा, वन हंड्रेड टू तो आ ही जाएगा, प्लस करेगी टू इंटू नाइनटीन, इसके बाद कितने हैं, तो ऐसे भी सोच सकते हो, इसको उठाओ तो ऐसे भी सोच सकते हो, है ना। तो कितना है two into nineteen, two into nineteen, तो कितना आ जाएगा one hundred forty, one hundred forty, one hundred forty इस क्वेश्चन का आंसर है 140। अगर आपसे स्मॉलेस्ट पूछा होता, अगर आपसे स्मॉलेस्ट पूछा होता, स्मॉलेस्ट पूछी होती तो क्या करेगी आप बोलोगे सर ये, ये जो है ट्वेंटीथ नंबर पे, बीसवें नंबर पे, बीसवें नंबर पे ये ऑब्जर्वेशन, इससे पहले 19 है, ठीक है, इससे पहले क्या है 19, तो स्मॉलेस्ट ऑब्जर्वेशन क्या होगी, आप बोलोगे सर 100।
इंटू करेंगे हंड्रेड, उसको माइनस करेंगे हम कितनी, दो दो का गैप होगा, यानी कि two into nineteen, two into nineteen कितना आ जाएगा, हम्म, hundred minus two into nineteen, sixty two, sixty two. Okay, बात आई समझ क्या करना होता है। तो चलिए आज के इस वाले लेक्चर को यहीं पे वाइंड अप करते हैं। हम मिलते हैं अब हम नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, अल्लाह हाफिज और मेहनत करते रहिए।